नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका study path with Ritu YouTube channel पर। कैसे हो आप सभी? कैसे चल रही है सभी की तैयारियां? अभी EO/RO का जो पेपर है वो आने वाला है, नज़दीकी है, तो सभी तैयारियां कर रहे होंगे। EO/RO जो है इसमें हमारी कुछ आठ महत्वपूर्ण योजनाएं दे रखी हैं भाई। ये जो योजनाएं हैं वो हम आज डिटेल से पढ़ लेते हैं, फिर इनके जितने भी क्वेश्चंस होंगे क्वेश्चंस के जरिए हम जितने भी योजना है इनको अच्छे से कंठस्थ कर लेंगे। तो हम योजना स्टार्ट करते हैं। पहले तो हम ये देख लेते हैं कि योजनाएं हैं कौन-कौन सी। तो इन योजनाओं में पहली आती है अमृत मिशन, दूसरी आती है हृदय योजना, स्वच्छ भारत मिशन शहरी, प्रधानमंत्री आवास योजना, राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन, इंदिरा रसोई योजना फ्लैगशिप। और ये जो योजना इसमें दो फ्लैगशिप योजनाएं हैं भी, एक तो है इंदिरा गांधी इंदिरा रसोई योजना फ्लैगशिप है, एक इंदिरा गांधी शहरी क्रेडिट कार्ड योजना ये भी फ्लैगशिप में है, यानी कि दो योजनाएं फ्लैगशिप हैं। एक आती इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना है। तो ये आठ योजनाएं हैं जो EO/RO में अलग से दी गई हैं, तो ये योजनाएं हम अच्छे से पढ़ेंगे। चलो स्टार्ट करते हैं। तो पहली आती है अमृत मिशन, अटल नवीकरण और शहरी परिवर्तन मिशन जो है इस योजना का नाम आता है। शुरू कब होती है? मेन चीज है कि 25 जून 2015 को जो डायरेक्ट तिथि पूछी जाती है कि कब स्टार्ट हुई, 25 जून 2015 को स्टार्ट होती है नरेंद्र मोदी के द्वारा। केंद्र सरकार की योजना है, टोटल केंद्र सरकार की योजना है। पहले जो है इसका नाम क्या था? पहले इसे जाना जाता था जवाहरलाल नेहरू राष्ट्रीय शहरी नवीकरण मिशन के नाम से इसे जाना जाता था। अब आता मंत्रालय कौन सा है, तो मंत्रालय आता है आवास एवं शहरी कार्य मंत्रालय। टोटल शहर कितने हैं, तो इसके अंदर टोटल पाँच सौ शहर आते हैं और 500 शहरों में से राजस्थान के कितने शहर हैं, तो उनतीस शहर जो है वो राजस्थान के आते हैं। अब आता है कि इसका उद्देश्य क्या है। उद्देश्य देखिए कि शहरों में जो भी परिवार है उनको बुनियादी सेवाएं देना, कौन कौन सी, जैसे जलापूर्ति की, उन्हें कोई भी सीवरेज की, शहरी परिवहन की, ये सारी सुख सुविधाएं देना इस योजना का प्रमुख उद्देश्य है, विशेषकर जो भी गरीब, जो भी वंचित वर्ग है उनके लिए। अमृत मिशन के तहत राज्य जो है वार्षिक कार्य योजना प्रस्तुत करने वाला राजस्थान पहला राज्य है। यानी कि अमृत मिशन के तहत ये जो योजनाएं हैं ये चालू करने वाला राजस्थान फर्स्ट नंबर का है। अब इसके पांच घटक आते हैं, कौन कौन से हैं? पूछा जाता है कि अमृत मिशन जो है इसके तहत कितने घटकों को शामिल किया गया है। कभी इन घटकों को भी दे देते हैं, पूछ लेंगे कौन सा घटक शामिल नहीं है। तो पहला आता है इसमें जलापूर्ति एवं नल से पानी पहुंचाना, दूसरा आता है सीवरेज की सुविधाएं देना, बाढ़ को कम करने के लिए वर्षा जल की निकासी, ताकि बाढ़ आए तो जल की निकासी हो, पानी निकल जाए आगे, ये नहीं कि एक जगह ठहरा ठहर जाए तो ठहर जाएगा तो बाढ़ वैसे ही आ जाएगी, पानी इकट्ठा हो जाएगा। एक आता पैदल मार्ग, सार्वजनिक परिवहन की सुविधा, पार्किंग स्थल, हरित स्थल एवं पार्कों की स्थापना। ये जो पांच घटक हैं वो इसमें दिए गए हैं।
एक आता है कि अमृत मिशन 2015 में प्रारंभ किया गया था। इसकी अवधि जो है ये 2015 से 20 तक थी और इसे बढ़ाकर 31 मार्च 2021 किया गया था कि भाई पाँच साल की इसकी अवधि थी, फिर इसे 31 मार्च 2021 किया गया। अब इसके बढ़ाकर अमृत मिशन 2.0 जो स्टार्ट होगा उसमें इसको 2025-26 किया गया है। फिर आता है कि 1 अक्टूबर 2021 को योजना का दूसरा चरण स्टार्ट होता है, इसे 2025-26 तक किया गया है भाई बढ़ाकर। अमृत मिशन 2.0 जो है इसे 1 अक्टूबर 2021 से बढ़ाकर 2025-26 तक ये चलेगा सेकंड चरण। अब आता है कि इसका हाल ही में आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय ने इस योजना का शुभारंभ किया है। लक्ष्य क्या है इसका कि लगभग सैंतालीस सौ जो शहरी स्थानीय निकाय हैं उसमें सभी घरों में पानी की सुविधाएं देना। दूसरे चरण का लक्ष्य ये है कि सीवरेज और सेप्टिक प्रबंधन में सुधार, हमारे शहरों को जल सुरक्षित बनाना, यानी कि सीवरेज और गंदा नाली, गंदा नाला जो होता है वो नदियों में आकर न गिरे, इसके लिए अलग अलग सुविधाएं की गई हैं। यह मिशन सार्वजनिक निजी भागीदारी के माध्यम से स्टार्टअप तथा उद्यमों के जरिए आत्मनिर्भर भारत के विजन को आगे बढ़ाने का लक्ष्य है। ये अमृत मिशन है, याद रखना कब स्टार्ट हुआ, कौन से मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया, कितने शहर इसमें शामिल हैं, राजस्थान के कितने हैं, कितने घटक शामिल हैं इसमें, ये भी पूछा जाता है, और इसकी अवधि बढ़ाकर कितनी की गई है, कब अमृत मिशन 2.0 स्टार्ट हुआ। ये सारी चीजें हैं जो है वो अमृत मिशन के तहत पूछी जाती हैं। क्लियर है सभी को? चले आगे, ओके डन। नेक्स्ट आती है हृदय योजना। हृदय योजना क्या है? एक तो यह राष्ट्रीय विकास, विरासत, शहर विकास और संवर्धन योजना है। प्रारंभ कब होती है? 21 जनवरी 2015 से ही शुरू होती है। याद रखना केंद्र सरकार की योजना है, केंद्र सरकार की योजना है। फिर आता है मंत्रालय कौन सा है? तो आवासन एवं शहरी कार्य मंत्रालय के द्वारा शुरू की गई है, केंद्र की योजना है। उद्देश्य क्या है कि शहरी नियोजन, आर्थिक विकास और विरासत जो संरक्षण है, यानी कि विरासतों को बचा कर रखना, उनको बचा कर रखना। और इसके तहत देश के 12 शहरों को शामिल किया गया है। 12 शहरों में से राजस्थान का एक ही जिला शामिल है, राजस्थान का अजमेर। अब देख लो इसमें कौन कौन से शामिल हैं, तो उसमें राजस्थान का अजमेर हो गया, गुजरात का द्वारका हो गया, आंध्र प्रदेश का अमरावती, तमिलनाडु का कांचीपुरम, उड़ीसा का पुरी, तमिलनाडु का वेलंकनी, पंजाब का अमृतसर, उत्तर प्रदेश का मथुरा, उत्तर प्रदेश का वाराणसी, दो हैं शामिल यहाँ, कर्नाटक का बादामी, बिहार का गया, तेलंगाना का वारंगल। और 31 मार्च 2019 तक ये योजना क्रियान्वित थी, अब ये खत्म हो चुकी है। फिर आता है कि एक इसमें बजट होता है, कितना बजट था इसके लिए, तो 500 करोड़ का जो बजट है वो इसके लिए निर्धारित किया गया था। एक इसी से मिलती जुलती एक योजना और आती है जिसे बोलते हैं प्रसाद योजना।
प्रसाद योजना, ये योजना जो है तीर्थ यात्रियों की सुविधाओं के लिए शुरू की गई थी, तीर्थ यात्रियों की सुविधाओं के लिए शुरू की जाती है प्रसाद योजना। और इसके तहत 12 शहरों का चयन किया गया भाई, ठीक है, क्लियर है सभी को। तो ये क्या है कि तीर्थ यात्रियों की सुविधाओं को बढ़ाने के लिए तीर्थ स्थल जो पुनरुद्धार और आध्यात्मिक संवर्धन अभियान जो है ये प्रसाद शुरू किया गया है, ठीक है, ओके। फिर अगला आता है स्वच्छ भारत मिशन। स्वच्छ भारत मिशन जो है ये स्टार्ट होता है 2 अक्टूबर 2014 से ये स्टार्ट होता है। अब आता है कि इसका लक्ष्य क्या है, 2014 से स्टार्ट हुआ, 2019 तक ये चलेगी। उद्देश्य क्या है कि शहरी भारत को खुले में शौच मुक्त करना तथा देश में 4041 सांविधिक जो कस्बे हैं उनमें नगरीय ठोस अपशिष्ट ताकि कचरा न फैलाएं तथा शत प्रतिशत वैज्ञानिक प्रबंधन सुनिश्चित करना है। एक आता कि नोडल विभाग कौन सा विभाग है, विभाग कौन सा, तो वो आता है शहरी विकास मंत्रालय के द्वारा जो है स्वच्छ भारत मिशन जो है ये शुरू की गई है, S B M U, Swachh Bharat mission शहरी। फिर आता कि खुले में मल त्याग की प्रथा को समाप्त करना, हाथ से सफाई करने की प्रथा समाप्त करना, नगरीय ठोस अपशिष्ट का आधुनिक और वैज्ञानिक प्रबंधन करना, स्वच्छ स्वच्छ जो स्वच्छता संबंधी जो आदतें हैं उनको व्यवहार में लाना, शहरी स्थानीय निकायों हेतु क्षमता का संवर्धन। एक आता कि इसके भी घटक है भाई, इसके भी 5 घटक हैं। कौन कौन से, एक तो पारिवारिक शौचालय, पारिवारिक शौचालय घर घर में शौचालय बनाना, सामुदायिक यानी कि सामुदायिक शौचालय, सार्वजनिक स्थलों पर ठोस अपशिष्ट प्रबंधन, जो भी कचरा है उसका प्रबंधन करना एक जगह, क्षमता निर्माण एवं जन जागरूकता। एक आता है कि जो भी घरेलू शौचालय है इनका कितनों का निर्माण किया गया है, तो छियासठ पॉइंट बयालीस लाख व्यक्तिगत घरेलू शौचालयों का निर्माण किया गया है और इनमें से दो पॉइंट बावन लाख तो सामुदायिक शौचालयों का निर्माण है, यानी कि व्यक्तिगत शौचालय कितने हो गए, छियासठ पॉइंट बयालीस लाख, और सामुदायिक कितने, दो पॉइंट बावन लाख जो है सामुदायिक शौचालय हैं। फिर आता है घर घर जाकर शत प्रतिशत कचरा संग्रहण और नगरीय ठोस अपशिष्ट का प्रबंधन करना। एक चला है स्वच्छ भारत मिशन 2.0, ये 2021 से, अक्टूबर 2021 से 20 अक्टूबर 2026 तक ये चलेगा। वो खत्म हुआ उसके बाद 2.0 स्टार्ट कर दिया, जैसे अमृत 2.0 स्टार्ट किया था। इसके दो सब मिशन हैं, एक आता स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण, एक आता स्वच्छ भारत मिशन शहरी। तो इसमें स्वच्छ भारत मिशन जो शहरी, शहरी है, इस शहरी का क्रियान्वयन कौन करता है, शहरी विकास मंत्रालय।
शहरी विकास मंत्रालय। अब आता है कि स्वच्छ भारत मिशन जो ग्रामीण है इसका क्रियान्वयन जो है वो कौन करता है? तो वो करता है पेयजल एवं स्वच्छता मंत्रालय, पेयजल एवं स्वच्छता मंत्रालय। यानी कि स्वच्छ भारत मिशन शहरी जो है इसका क्रियान्वयन जो है वो शहरी विकास मंत्रालय करता है और स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण का क्रियान्वयन जो है पेयजल एवं स्वच्छता मंत्रालय के द्वारा किया जाता है। तो कब तक चलेगा? 2 अक्टूबर 2026 तक जो है ये मिशन चलेगा। <clears throat> दो सब मिशन हो गए इसके। चलो क्लियर है सभी को। नेक्स्ट आती है प्रधानमंत्री आवास योजना। प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी PMAYU प्रारंभ कब होती है? तो ये प्रारंभ होती है 25 जून 2015 को स्टार्ट होती है। भारत सरकार के कौन सा मंत्रालय है? आवासन एवं शहरी कार्य मंत्रालय के द्वारा ये शुरू की गई है। उद्देश्य क्या है इसका? कि जो भी बेघर आवास यानी कि घर देना कम खर्चे में, तो बेघर आर्थिक दृष्टि से कमजोर आय वर्ग के जो लोग हैं जिनकी वार्षिक आय जो 3 लाख से कम है, अल्प आय वर्ग वाले हैं जिनकी वार्षिक आय 3 से 6 लाख तक है, उनके परिवारों को सस्ते आवास देना कम खर्च के ऊपर, यानी कि कम पैसे में उनको घर भी मिल जाए। अब आता है कि इसमें क्या कार्य है इसके, तो लाभार्थी के नेतृत्व में व्यक्तिगत घर का निर्माण करना, स्वस्थान मलिन बस्ती पुनर्विकास साझेदारी के माध्यम से किफायती आवास देना, क्रेडिट लिंक्ड सब्सिडी के माध्यम से किफायती आवास देना। अब आते हैं इसके लक्ष्य निर्धारित किए गए हैं। तो 1 अप्रैल 2015 से मार्च 2017 तक जो थी इसका लक्ष्य था 100 शहरों को शामिल करना। 2 अप्रैल 2017 से स्टार्ट होकर 19 तक जो चरण था उसका था 200 शहरों को शामिल करना। और 3 अप्रैल 2019 से मार्च 2022 तक क्या था कि शेष जो शहर थे उनको शामिल इसमें करना है। और अब ये जो अवधि है इसको मार्च 2022 से बढ़ाकर कितना कर दिया, यही चीजें इसमें पूछी जाती हैं कि इस योजना की अवधि को बढ़ाकर कितना कर दिया गया है। तो इसको 31 दिसंबर 2024 तक बढ़ा दिया गया है, यानी कि मार्च 2022 से बढ़ाकर कितना कर दिया गया है, 31 दिसंबर 2024। क्लियर है सभी को। फिर आता है कि इस योजना के तहत जो आवास दिए जाते हैं उनका मालिकाना हक जो है वो किसी वयस्क महिला के नाम पर ही या फिर पुरुष के साथ भी संयुक्त रूप से प्रदान किया जाता है। एक इसका ध्येय वाक्य आता है कि सभी के लिए आवास, पूछ लेते हैं ये भी कि इसका ध्येय वाक्य क्या है, तो ये आता है सभी के लिए आवास।
ठीक है, ओके, क्लियर है सभी को ये? चलो नेक्स्ट है राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन। राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन आती है एन यू एल एम। स्टार्ट कब होती है? 24 सितंबर 2013 को ये स्टार्ट होती है। आवास एवं शहरी गरीबी उपशमन मंत्रालय भारत सरकार के द्वारा शुरू की गई है। दिनांक दो तेईस सितंबर 2013 को मौजूदा स्वर्ण जयंती शहरी रोजगार योजना के स्थान पर, यानी कि पहले इसका क्या नाम था, पहले से जाना जाता था स्वर्ण जयंती शहरी रोजगार योजना, उसके स्थान पर अब इसका नाम किया गया राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन। ठीक है, फिर एक इसका आता है लोगो। लोगो क्या है इसका? विभाग तो पता चल गया, आवास और शहरी गरीबी उपशमन मंत्रालय है। लोगो आता मेरा रोजगार मेरा आधार, मेरा रोजगार उन्नति का आधार। आज थोड़ी तबीयत खराब है भाई। ठीक है, वित्त पोषण जो है इसमें साठ चालीस वाला ही रहेगा। देखिए बाद में 19 फरवरी 2016 को राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन जो है इसका नाम बदलकर, इसका नाम बदलकर क्या किया गया? दीनदयाल उपाध्याय अंत्योदय रोज राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन, यानी कि D N L N U L M. इसका नाम बदलकर कब नाम चेंज किया गया? 19 दिसंबर 2016 को एन यू एल एम योजना जो है उसे डे एन यू एल एम कर दिया गया है। विभाग पता ही है, वित्त पोषण है साठ चालीस है, साठ केंद्र का चालीस राज्य का। और इसके अलावा देखिए इसमें पूर्वोत्तर और विशेष श्रेणी के जो राज्य हैं जैसे अरुणाचल प्रदेश है, असम है, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, सिक्किम, त्रिपुरा, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, इनके लिए ये जो योजना है इसका वित्त पोषण क्या है? नब्बे दस, यानी कि नब्बे तो केंद्र करेगा, दस और राज्य करेगा। ठीक है, एक इसमें आता है कि ऋण दिए जाते हैं, व्यक्तिगत जो ऋण दिया जाता है वो दो लाख तक दिया जाता है। स्वयं सहायता समूह का जो ऋण दिया जाता है अधिकतम दस लाख तक दिया जाता है। और इसके लिए कोई भी न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता का प्रावधान नहीं है। तो न्यूनतम आयु अठारह वर्ष होनी चाहिए, व्यक्तिगत ऋण दो लाख तक और स्वयं सहायता समूह का जो ऋण दिया जाता है वो दस लाख तक दिया जाता है। एक इसमें लाभान्वित देखते हैं तो महिलाएं जो है वो कितने प्रतिशत तक लाभान्वित है? तीस प्रतिशत तक महिलाएं इसमें लाभान्वित है राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन में। और अल्पसंख्यक, अल्पसंख्यकों का आता है पंद्रह प्रतिशत और दिव्यांगों का कितना है? तीन प्रतिशत दिव्यांगों का आता है। ठीक है, उद्देश्य क्या है इसका? तो शहरी गरीब जो है उनको सशक्त आधारभूत स्तर की जो भी संस्थाएं हैं उनमें संगठित करना, कौशल विकास के लिए उनके अवसर सृजित करना और आसानी से उन्हें ऋण मिल जाए। और इस मिशन का लक्ष्य है कि जो भी शहरी बेघर हैं उनको चरणबद्ध तरीके से अनिवार्य सेवाओं से युक्त आश्रय मुहैया कराना। इसके अतिरिक्त मिशन में शहरी पथ विक्रेता जो है इनको आजीविका संबंधी मामलों पर भी ध्यान दिया जाएगा। ठीक है, और इस योजना की सात क्या है प्रमुख घटक हैं। सात प्रमुख घटक हैं, कौन कौन से हैं? तो पहला आता है क्षमता निर्माण और प्रशिक्षण, दूसरा आता है सामाजिक जुड़ाव और संस्थागत विकास, कौशल प्रशिक्षण के माध्यम से रोजगार व प्लेसमेंट, स्वरोजगार कार्यक्रम, शहरी पथ वेंडर्स इनके लिए समर्थन और शहरी बेघरों के आश्रय के लिए योजना, अभिनव एवं विशेष परियोजनाएं, अभिनव एवं विशेष परियोजनाएं, यानी कि इस योजना के जो है सात प्रमुख घटक हैं। ये जो योजना है यह एक सौ छियानवे नगरीय निकायों में लागू है, एक सौ छियानवे नगरीय निकायों में लागू है। और वर्तमान में इस योजना के तहत कितने शहर शामिल हैं? तो वर्तमान में अगर देखोगे इस योजना के अंदर सात सौ नब्बे शहर जो हैं ये शामिल हैं। टोटल कितने शहर शामिल हैं? सात सौ नब्बे। कितने नगरीय निकायों में लागू है? तो एक सौ छियानवे जो नगरीय निकाय हैं उनमें ये लागू है। क्लियर है सभी को? <coughs> ओके, और हम क्वेश्चंस करेंगे ना तो क्वेश्चंस के साथ साथ आपकी इतना अच्छा रिपीटेशन हो जाएगा, इसमें सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। चलो नेक्स्ट चलते हैं। इंदिरा रसोई योजना, बहुत अच्छी योजना है इंदिरा रसोई योजना। इसको जो है तमिलनाडु की जो अम्मा कैंटीन चलती थी पहले, उसी की तर्ज के ऊपर शुरू किया गया है। इन योजनाओं में क्या किया जाता है कि भाई डायरेक्ट तिथि पूछी जाती है, कब स्टार्ट हुई, इसकी योजना को कितनी अवधि तक बढ़ाया गया है, कब तक ये योजना थी, ये सारी चीज़ें इसमें पूछी जाती हैं। तो प्रारंभ कब हुई थी? ये जो है बीस अगस्त दो हज़ार बीस से ये स्टार्ट होती है। इसकी टैगलाइन क्या है कि कोई भूखा नहीं सोए, ठीक है, कोई भूखा नहीं सोना चाहिए। कहाँ? प्रदेश के दो सौ तेरह नगरीय निकायों में तीन सौ अट्ठावन जो स्थायी रसोइये थे उनके माध्यम से शुरू की गई थी और तीन सौ अट्ठावन जो स्थायी रसोइये थे ना उनकी संख्या बढ़ाकर कितनी कर दी गई है? एक हजार जो है उनकी संख्या कर दी गई है। पहले इस योजना का नाम क्या था? तो पहले से जाना जाता था अन्नपूर्णा योजना, जो कब स्टार्ट हुई थी? पंद्रह दिसंबर दो हज़ार सोलह से स्टार्ट हुई थी।
इसमें किस हिसाब से दिया जाता है खाना कि आठ रुपये प्रति थाली, कि आठ रुपये सिर्फ आपको देने हैं, बाकी के जो पैसे हैं वो राज्य सरकार देगी, यानी कि सत्रह रुपये जो है वो राज्य सरकार अनुदान दे रही है। यानी कि आपके ये थाली कितने की पड़ रही है, ये थाली आपके टोटल पच्चीस रुपए की पड़ रही है। अगर पच्चीस रुपये जहां आप दे रहे हो वहां सिर्फ आपको आठ रुपये देने हैं। आठ रुपये में आपको भरपेट भोजन मिल रहा है। अनुदान जो है वो कौन दे रहा है, अनुदान तो राज्य सरकार दे रही है सत्रह रुपये का तो। और पहले ये क्या था, पहले ये जो अभी जो अनुदान सत्रह रुपये बढ़ाया गया है, पहले ये बारह रुपये था, अब इसमें पाँच रुपये और बढ़ा दिए तो ये अनुदान राज्य सरकार के द्वारा सत्रह रुपये कर दिया गया है। क्लियर है सभी को? ओके। फिर आता है कि शहरी क्षेत्रों में जो भी जरूरतमंद है उनको कम दर पर भोजन उपलब्ध कराना। प्रतिदिन का अगर टारगेट देखो ना इसमें, तो ये एक पॉइंट चौंतीस लाख लोगों को प्रतिदिन भोजन उपलब्ध करवाना है, यानी कि दिन के इतने लोगों को भोजन मिलना चाहिए इसमें। वार्षिक बजट जो है वो इसमें कितना है, सौ करोड़ का वार्षिक बजट था, अब इसे बढ़ाकर कितना कर दिया गया है, ढाई सौ करोड़ इसको बजट को बढ़ा दिया गया है। ठीक है, विभाग कौन सा है, मेन चीज याद रखना, नगरीय विकास एवं आवासन स्वायत्त शासन विभाग राजस्थान सरकार के द्वारा ये शुरू किया गया है। अब इसमें ये नहीं है भाई कि भाई जो ये संस्थाएं ये चल रही हैं, जो ये विभाग चल रहे हैं, इन्हीं के द्वारा ये संचालित की जाए। मान लो किसी का भी बर्थडे आ गया, बर्थडे सेलिब्रेशन करना है, किसी की एनिवर्सरी आ गई उसको सेलिब्रेट करना, कोई खास दिन आ गया, खास मोमेंट आ गया अपनी लाइफ में जो हमें सेलिब्रेट करना है लोगों को खाना खिलाकर, तो आप क्या कि बेशक यहाँ जाइए, अपना नाम पता लिखवाइए। और अगर आप ये चाहते हो कि भाई हमारा नाम गोपनीय रखा जाए तो वो भी इसमें कोई दिक्कत नहीं है, गोपनीय रखा जाएगा। लेकिन अगर आप लोगों को खाना खिलाना चाहते हैं, इसमें आपके मन को संतुष्टि मिलती है, तो आप जाइए यहाँ पे और आराम से आप यहाँ पे लोगों को खाना खिला सकते हैं। बशर्ते आपको एक चीज़ याद रखनी पड़ेगी इसमें, जो इसमें राज्य सरकार के द्वारा अनुदान दिया जा रहा है प्रति थाली, वो आपको नहीं दिया जाएगा भाई इसमें बिल्कुल भी। वो सिर्फ ये भी जो संस्थाएं होती हैं जिनके द्वारा ये शुरू किया गया है, जिस विभाग के द्वारा वहीं दिया जाता है। हालांकि आप अपनी जो भी इच्छाएं हैं कि भाई हाँ मैं लोगों को खाना खिलाऊं बर्थडे पे, मेरी एनिवर्सरी पे, तो वो आप यहाँ पे जाके ये पार्टी शार्टी कर सकते हो। जो आप क्लब्स में इनमें करते हो वो यहाँ जाकर आप लोगों को, भूखे लोगों को खाना खिलाना, गरीब लोगों को, वो यहाँ पे आप कर सकते हो। और अगर आप यहाँ का मेनू देखो ना, तो यहाँ क्या है, क्या मिलेगा आपको आठ रुपये में, सौ ग्राम दाल, सौ ग्राम दाल मिलती है, सौ ग्राम ही सब्जी मिलती है, और ढाई सौ ग्राम जो है यहाँ चपाती व अचार वचार ही मिलते हैं। ठीक है, ओके। तो बजट बढ़ाकर कितना कर दिया गया है, ढाई सौ करोड़ जो है बजट बढ़ाकर कर दिया गया है। अब जिला स्तर के ऊपर कौन निगरानी रख रहा है, जिला कलेक्टर।
फिर थालियों की संख्या देखिए तो नगर निगम के द्वारा 300 थाली दोपहर व 300 थाली शाम को बननी चाहिए। नगर परिषद में क्या है, ढाई सौ ढाई सौ, नगर पालिका में भी ढाई सौ ढाई सौ। इंदिरा रसोई योजना जो है इसमें कार्य करने वाले जो भी कर्मचारी हैं, संस्था व अधिकारियों को नगद पुरस्कार राशि दी जाती है। इसमें कभी कभी ये पूछ लेते हैं कि राज्य स्तर के ऊपर कितनी राशि दी जा रही है, तो फर्स्ट पुरस्कार इसमें इक्कीस हजार का दिया जाता है, दूसरा पंद्रह हजार का, तीसरा ग्यारह हजार का। संभाग पे देखें तो पहले पंद्रह हजार रुपये फर्स्ट, सेकंड ग्यारह, थर्ड पाँच हजार और जिला स्तर पे इस पे ग्यारह हजार रुपये दिए जाते हैं। एक इसी से एक योजना आती अन्नपूर्णा योजना। पहले क्या चलती थी अन्नपूर्णा योजना, कब? पंद्रह दिसंबर 2016 को अन्नपूर्णा योजना थी। अब चल रही है इंदिरा रसोई योजना, ठीक है। इन दोनों में डिफरेंस क्या है भाई? ये भी तो खाना बना रही थी, ये योजना भी खाना ही बना रही है, लोगों को खिला रही है। <clears throat> डिफरेंस क्या है? ये योजना जो है ये भाजपा सरकार द्वारा लागू की गई थी, ठीक है। ये योजना जो है ये कांग्रेस के द्वारा शुरू की गई है भाई। हम्म, इसमें क्या था कि घर गाड़ी या वैन के माध्यम से भोजन उपलब्ध कराते थे घूम घूम के, यानी कि घूम घूम के लोगों को खाना बांटा था, जाता था। लेकिन इसमें तो बैठने की व्यवस्था है भाई, बैठ के आप आराम से खाना खाओ रिलैक्स होके, ठीक है। ये नहीं है घूमते घूमते आपने थाली हाथ में ले रखी है और गाड़ी चलती जा रही है, आप पीछे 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 लेके खाना चलते जा रहे हो, ऐसा नहीं है, आप बैठ के आराम से खाना खा सकते हो। इसमें पहले क्या था कि नाश्ते की सुविधा थी, लेकिन इसमें क्या है कि नाश्ते की सुविधा नहीं है, सिर्फ केवल आपको दोपहर का भोजन मिलेगा और आपको इसमें रात रात्रि का जो भोजन है वो मिलेगा, ये नहीं है कि आपको नाश्ता मिलेगा। तो ये जो डिफरेंस है वो इसमें दिया गया है अन्नपूर्णा योजना और इंदिरा रसोई योजना में। क्लियर है सभी को? ओके। इंदिरा रसोई योजना के माध्यम से जो भी दानदाता होते हैं, ये जो मैंने आपको बता दिया कि जो भी दानदाता है, ट्रस्ट है, जो भी संस्थाएं लोगों को भोजन वितरण कर सकती हैं, भाई कोई चाहता हो कि भाई हमें ये सेलिब्रेशन करो तो वो कर सकते हैं, लेकिन उन्हें क्या है कि राज्य सरकार की तरफ से मिलने वाला सत्रह रुपए का जो अनुदान है वो नहीं दिया जाएगा, ठीक है। अगली आती है इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना। अब ये देखो कब स्टार्ट होती है, 9 सितंबर 2022 को ये स्टार्ट होती है। विभाग कौन सा है? स्वायत्त शासन विभाग राजस्थान सरकार के द्वारा शुरू की गई है। बजट है 800 करोड़ रुपए का।
सौ दिन का रोजगार इसमें दिया जाता था, जिसको बढ़ाकर 125 दिन कर दिया अब की बार। पात्रता यही है अठारह से साठ वर्ष। छोटे बच्चे भी क्या करेंगे इसमें, बूढ़े हो जाते हैं वो भी क्या काम करेंगे। मजदूरी मेन चीज याद रखना, लगभग पूछी जाती है कुशल श्रमिकों को कितना मिलता है, अर्धकुशल को और अकुशल को। तो मजदूरी है, अकुशल जो श्रमिक है, अकुशल श्रमिकों को मजदूरी कितनी दी जा रही है, दो सौ उनसठ रुपये प्रतिदिन। अर्धकुशल जो है उनके कितनी दी जा रही है, दो सौ इकहत्तर रुपये प्रतिदिन। और जो कुशल है उन्हें कितनी दी जा रही है, दो सौ तिरासी। और उच्च कुशल है उन्हें तीन सौ तैंतीस रुपये जो है वो इसमें मजदूरी दी जाती है प्रतिदिन। तो कुशल हो गया दो सौ तिरासी, उच्च कुशल हो गया तीन सौ तैंतीस। एक इसमें आवेदन के लिए जन आधार नंबर होना बहुत ज़रूरी है। प्रवासी मजदूरों के लिए भी है ये योजना। आवेदन पंद्रह दिन के अंदर आपको रोजगार मिलेगा, वेतन का भुगतान सीधे आपके खातों में, भटकना नहीं है कहीं। कार्य क्या होगा इसमें, तो कार्य वही भी पर्यावरण संरक्षण से पौधे लगा दिए, कहीं खड्डे खोद दिए, कहीं स्वच्छता से संबंधित है, ये सारे कार्य जो हैं वो इसमें किए जाते हैं। क्लियर है सभी को? तो नेक्स्ट और लास्ट योजना आती है हमारी इंदिरा गांधी शहरी क्रेडिट कार्ड योजना। ये योजना जो है राज्य सरकार की है भाई। अब शुरू कब होती है, 16 अगस्त 2021 से शुरू होती है। विभाग कौन सा है, स्वायत्त शासन विभाग के के द्वारा इंदिरा गांधी शहरी क्रेडिट कार्ड योजना शुरू की गई है। इसमें इंदिरा गांधी इंदिरा गांधी की तीन योजनाएं दे दी, इंदिरा रसोई योजना दे दी, इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना दे दी, और एक आती है इंदिरा गांधी शहरी क्रेडिट कार्ड योजना, ताकि इनमें जो शहरी रोजगार गारंटी और शहरी क्रेडिट कार्ड में लोग कंफ्यूज हो जाएं। कंफ्यूज तो होना ही नहीं है। कोविड के टाइम पे शुरू की गई थी मेन चीज़ ये। जो भी स्ट्रीट वेंडर्स हैं, पथ विक्रेता हैं, रेडी लगाने वाले हैं, कुम्हार, मोची इत्यादि को आर्थिक रूप से संबल बनाना, पचास हजार का लोन दिया जाता है इसमें, ठीक है। ब्याज मुक्त, ब्याज मुक्त जो है वो पचास हजार का लोन दिया जाता है। और सार्वजनिक क्षेत्र के जो भी बैंक हैं, निजी हैं, सहकारी और वित्तीय संस्थानों के माध्यम से इसमें क्या है कि ऋण उपलब्ध करवाया जा रहा है। यह ऋण जो है लाभार्थी के लिए ब्याज मुक्त होगा, कोई आपका ब्याज नहीं लगेगा इसमें। और योजना में पाँच लाख लाभार्थी जो है उनको पहले आओ, यानी कि पहले आओ और पहले पाओ, ये नहीं आप धीरे से लटकते लटकते आ रहे हो पीछे से, लाओ भाई मेरे को लोन दे दो, ऐसे नहीं, जितना जल्दी हो सके उतने जल्दी पाँच लाख लाभार्थी जो है वो इसमें शामिल होंगे। फिर आते हैं व्यक्ति की मासिक आय कितनी होनी चाहिए, पंद्रह हजार से कम, और उसकी पारिवारिक जो मासिक आय पचास हजार से कम होनी चाहिए, ठीक है। तीन श्रेणियों के अंदर ये जो लोन है ये दिया जाएगा। जो भी शहरी स्ट्रीट वेंडर्स होते हैं, पथ विक्रेता हैं, उनके लिए क्या शर्त है कि भाई सर्वे में चिन्हित होने चाहिए वो कि भाई हाँ हैं।
शहरी बेरोजगार युवा कि भाई वो रोजगार केंद्र में पंजीकृत हो, कि वो जो भी जिला रोजगार केंद्र है आपके पास उसमें पंजीकृत होने चाहिए। और ये नहीं है कि आप वो बेरोजगारी भत्ता भी उठा रहे हो और आपको लोन भी चाहिए, नहीं, एक ही चीज़ ले लो ना, आपका तो निकल रहा कहाँ वहाँ से। असंगठित सेवा के कामगार जो हैं, जो भी हेयर ड्रेसर होते हैं, रिक्शा वाला, कुम्हार, खाती, मोची, इन सभी को आर्थिक रूप से संबल बनाना। एक इसमें आता है कि जिला स्तर के ऊपर इसका जो रख रखाव है, इसका जांच कौन करता है, तो वो जिला कलेक्टर ही करता है जिला स्तर पे। और ये जो योजना है ना, ये 31 मार्च 2022 तक की थी भाई, 31 मार्च 2022 तक थी। इसमें एक साल के लिए ही ऋण का वितरण किया गया था कि भाई 5 लाख लाभार्थी जो है उन्हें पहले आओ पहले पाओ की जो भी उनकी नीति थी उसके आधार पर उन्हें पाँच, पाँच लाख लाभार्थियों को पचास हजार का जो ऋण है वो उपलब्ध करवाया जाता था। और ये जो योजना है वो 31 मार्च 2022 तक थी। एक साल का जो इसका टारगेट था वो कंप्लीट हो चुका है। 16 अगस्त 2021 को स्टार्ट हुई थी, मार्च 2022 में ख़त्म हो गई। ठीक है, क्लियर है सभी को? तो ये योजनाएं थी भाई हमारी, टोटल 8 योजनाएं हैं सारी। हमने तो हमारे हिसाब से सारा मैटर कलेक्ट किया है भाई, और हम क्वेश्चंस लेके आएंगे, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आएंगे, सारी चीज़ें आपको उसमें बेस क्लियर है वो करवा देंगे। ये नहीं है कि भाई हाँ मेरी ये चीज़ें याद नहीं हो रही, हम है ना, हम याद करवा देंगे। ठीक है, टेंशन नहीं लेनी किसी भी चीज़ की। EO/RO का पेपर आ रहा है, अच्छे से तैयारी कीजिए, हमसे जो बन पड़ेगा वो हम करेंगे आपके लिए। तो आज का सेशन हमारा यहीं तक था, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। आज के लिए धन्यवाद।